नमस्कार दोस्तों स्वागेत आपका CP Smart Classes में दोस्तों breaking new जा रही है एक result घोंसित कर दिया गया है Review Officer जैनि कि समिक्षा देखारी का result घोंसित किया गया है RO का परिणाम घोंसित किया गया है और आपको परिणाम दिखाते हैं जिन छातरों का चैन हुआ है नाम भी आपको बताएंगे इस वीडियो में तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और एक चीज़ और आपको बता दें कि Review Officer के यह result घोंसित होने के बाद नई vacancy इसकी निकलने के आसर बढ़ गया है और मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आप इसमें सफल नहीं हुए है तो पेपर आपको खराब हुआ है तो एक नई vacancy आपके लिए आने वाली है और अब वो vacancy आएगी दोस्तों यह देखें यहाँ पे यह result है पूरा पूरा और कुल 132 छात्रों का इसमें चैन हुआ है तो हाई कोड आप जूडिकेचर आप इलाहाबाद यहां से रिविव आफीसर की वेकेंसी 2019 में निकाली गई थी जिसका पेपर हुआ था और आज इसका list of selected candidate की आपकी दिखाई दे रही है इसका final result जारी कर दिया गया है 132 छात्रों का चैन हो चुका है और अगली वेकेंसी जल्द ही आने वाली है तो इसमें देख लेते हैं देखिए सबसे पहले तो हरी भगवान कुस्वाहाद का सेलेक्शन हुआ है इसमें और यह OBC के टेग list है वो देख लेते हैं कितने लोगों की है आप इसका screenshot ले सकते हैं जिससे की आपना result अपना इसमें देख सके इसलिए मैं इसको दीवे दीवे मूब करता हूं थोड़ा सा क्यूंकि जिससे की सभी लोग screenshot ले सके जिनको लेना है 132 candidate 132 candidate है लास्ट नाम भी मैं आपको बता 132 candidate की है अब बात करते हैं अगले भरती की तो देखिए आरों की बहुत ही सक्त requirement है ज्यादा पद खाली पड़े हुए है इलाहावाद हाई कोट में और इसका जो यह result आया हुआ है इसके बाद भी अभी काफी पद वहां पर खाली है और इसमें बात चल लाई थी बीच में social medium भी news थी कि इसके नई भरती आएगी तो इसके बारे में पता करते हैं कुछ और information जैसे ही इसके बारे मिलती नई भरती के बारे में तो आपको update करेंगे और जिन चातुरों का यहाँ पर chain हुआ 132 चातुरों का उन सभी को सुभ कामना है और जिन चातुरों का chain नहीं हुआ तो वह लोग दुखी ना हो हो सकता है कि कोई अच्छी और अच्छी वैकेंसी उनका इंतियार कर रही हो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई update के साथ पूरा वीडियो देखने लिए धन्यवाद वीडियो को like share जरूर करें